Hello friends, welcome to Studybuzz. जितने भी एमबीए एस्पिरेंट्स आप सबके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो दो कॉलेजेस हैं, DFS and DBE, department of financial studies and department of business economics, इनके फॉर्म्स आउट हो चुके हैं। बहुत ही अमेजिंग ROI इन दोनों कॉलेजेस का है। भाई अगर आप टोटल फीस देखोगे इन दोनों कॉलेजेस की, वो लेस देन फिफ्टी थाउजेंड है, जिसमें आपकी पूरी की पूरी एमबीए हो जाएगी। एंड जो एवरेज पैकेज है दैट इज अबव फिफ्टीन लाख। तो भाई बहुत ही अच्छा एक कॉलेज है जिसका ROI काफी हाई है। तो इस पूरे के पूरे प्रोसेस की हम लोग डिस्कशन करेंगे, क्या इंपॉर्टेंट डेट्स है, क्या प्लेसमेंट्स है, क्या एडमिशन प्रोसेस है, क्या कट ऑफ्स रहती है एंड जितनी भी इसके अराउंड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। तो बहुत ध्यान से वीडियो देख लेना। My name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर लो, ताकि जितने भी कॉलेजेस के अपडेट है, जो भी फॉर्म्स आ रहे हैं, उनका फॉर्म फिलिंग प्रोसेस, आपको कॉलेज के लिए अप्लाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, सारी इंफॉर्मेशन के नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे, ताकि कोई भी कॉलेज आपका मिस ना हो। इसके साथ ही कैट का फ्री बूस्टर बैच यूट्यूब पे हमारा चल रहा है, जिसमें पूरी प्रिपरेशन आपकी कराई जा रही है, Quants LRDI Verbal की, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। अब अगर हम सबसे पहले बात करें तो भाई ज्वाइंट नोटिफिकेशन आता है हमेशा, और इस बार भी ज्वाइंट नोटिफिकेशन आया है department of finance and department of business economics का, जो आपको एमबीए कराता है तो फाइनेंस में और बिजनेस इकोनॉमिक्स में। इसमें सारी क्या-क्या डिटेल्स हैं एक एक करके चेकआउट करते हैं। भाई सबसे पहले जो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है इन दोनों कॉलेजेस का, वो है फीस। अगर आप डिपार्टमेंट ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स से एमबीए करते हो उसकी भी फीस अंडर फिफ्टी थाउजेंड है, एंड अगर आप डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल स्टडीज जिसमें आपका एमबीए इन फाइनेंस होगा उसकी भी जो फीस है that is less than fifty thousand. अगर मैं डिपार्टमेंट ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स की बात करूं तो भाई ये एक ऐसा कोर्स है जो भाई आपको एक तरह से रेडी करता है जितने भी इंपॉर्टेंट टूल्स हैं। एंड आज की डेट में आपको पता है बिजनेस और इकोनॉमिक्स का एक बहुत ही कोरिलेशन है, दोनों चीजें साथ में चलती हैं और इसीलिए इस कोर्स को री इन्वेंट किया गया है, इसका पूरा स्ट्रक्चर और सिलेबस चेंज किया गया है एंड उसके बाद बहुत ही अच्छी ग्रोथ इस कोर्स में हो रही है। सिमिलरली अगर हम DFS की बात करें तो जो भी लोग फाइनेंस में जाना चाहते हैं, जिनका इंटरेस्ट है कि मुझे फाइनेंस में अपना करियर बनाना है, तो ये two year full time MBA program है जिसमें भाई आपका एमबीए इन फाइनेंस हो पाएगा। अब अगर मैं आपसे बात करूं इसके बाद कैट के एडवांस वर्कशॉप हमारी स्टार्ट हो चुकी है। अगर आप अपनी कैट के प्रिपरेशन को बूस्ट करना चाहते हो तो वन मंथ की लाइव प्रैक्टिस वर्कशॉप हो रही है, जिसमें मैं आपको most important most trending questions करा रहा हूं। एंड अगर मैं आपसे बात करूं इन क्लासेस की, भाई इन क्लासेस का एडवांटेज भी यही है कि आप अपनी परसेंटाइल को बूस्ट कर सकते हो। वन मंथ में मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन आपका हो जाएगा। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप कैट एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हो वो सारे क्वेश्चन हम आपको यहाँ पे कराने हैं, Quants में, LRDI में, Verbal में। एंड भाई ये हंड्रेड आवर्स के लाइव वर्कशॉप है, twelfth October से स्टार्ट हुई है and tenth November thirty days non stop ये क्लासेस चल रही है नाइन टू ट्वेल्व मिडनाइट। अगर किसी स्टूडेंट ने लेट ज्वाइन किया या कोई क्लास मिस हो जाती है तो उसकी रिकॉर्डिंग आपको मिलेगी। इन क्लासेस का ऑब्जेक्टिव यही है कि आप भाई अपनी एक्यूरेसी और अटेम्प्ट्स को बेटर कर पाओ, इसीलिए इन क्लास में एक बहुत ही यूनिक स्ट्रेटजी भाई आपको पूरा का पूरा यूटिलाइजेशन मिलता है, थर्टी सिक्सटी नाइनटी स्ट्रेटजी जिसको हम बोलते हैं, जिसके बाद आप एक बहुत बेटर तरीके से अपने आप को इंप्रूव कर पाओगे। हम थर्टी सिक्सटी नाइनटी स्ट्रेटजी से क्वेश्चन करते हैं, LRDI में एट टेन ट्वेल्व से करते हैं, जिससे आप भाई मिनिमम पॉसिबल टाइम में मैक्सिमम अटेम्प्ट्स कर पाते हो। ये पूरा का पूरा टाइम टेबल है, जो जो क्लासेस हो चुके हैं उसकी रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी। एक बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से हर क्लास में हम सबसे एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे होते हैं, उनको मिनिमम टाइम फ्रेम में मल्टीपल अप्रोचेस से कैसे सॉल्व करना है वो हम सीख रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो time and work percentages, miscellaneous LRDI, averages, then time speed distance का नंबर सिस्टम, ज्योमेट्री, सारी की सारी चीजें आपकी हो रही है। Verbal, Quants, LRDI, हर एक टॉपिक आपको यहाँ पे कराया जा रहा है। उसके बाद आपका miscellaneous LRDI, quants, then algebra, modern maths, हर एक चीज यहाँ पे हो जाएगी। एंड उसके बाद आपके पास रिकॉर्डिंग रहेगी जिससे आप अपने एग्जाम के लिए रिवाइज कर पाओगे। तो कोई भी अगर स्टूडेंट वर्कशॉप ज्वाइन करना चाहता है, हमारी वेबसाइट है Studybuzz dot co dot in, यहाँ पे आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। बहुत जल्दी नेक्स्ट टू से थ्री डेज में इसमें एडमिशंस क्लोज आपके होने वाले हैं। अब अगर मैं बात करूं दिल्ली यूनिवर्सिटी के फॉर्म्स की लास्ट डेट क्या है, तो ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर से फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। फॉर्म अप्लाई कहां से करना है इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहा हूं, वहां पे जाके आप फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हो। एट जनवरी आपकी लास्ट डेट है, मतलब आप देखो एट जनवरी तक आपका एग्जाम भी हो जाएगा, आपके आंसर की भी आ रहेगी, तो आपको एक आइडिया लग जाएगा आप कहां पे स्टैंड करते हो। हो सकता है एट जनवरी तक रिजल्ट ही आ जाए, जिसके बाद आप डिसाइड कर सकते हो कि आप इनके कट ऑफ के आसपास फॉल कर रहे हो। अगर आंसर येस होता है तो आप अप्लाई कर देना, ठीक है। अब अगर बात करें नंबर ऑफ सीट्स की, तो MBA in finance which is DFS and MBA in business economics that is DBE, इनमें टोटल कितने नंबर ऑफ सीट्स हैं, 67 सीट्स आपकी DFS में है एंड 117 सीट्स आपकी DBE में है। टोटल इसका आपको डिवीजन दे रखा है, कितनी अनरिजर्व्ड है, कितनी ओबीसी के लिए रजिस्टर्ड है, कितनी एससी एसटी की है, कितनी पीडब्ल्यूडी की है, तो सारी नंबर ऑफ सीट्स आपके सामने है। बट आप कभी भी ये मत सोचना किसी भी कॉलेज में कम सीट है, कभी भी ज्यादा सीट है। आपको बस अपना बेंचमार्क परसेंटाइल क्रॉस करना है, उसके बाद इंटरव्यू क्रैक करके आप एडमिशन ले सकते हो। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, वही जो नॉर्मल कॉलेज का होता है, आपका थ्री ईयर का ग्रेजुएशन होना चाहिए मिनिमम, एंड अगर आप फाइनल ईयर में हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे बस आपको एक चीज देखनी है कि भाई 50% मार्क्स आपके होने चाहिए फ्रॉम जिस भी आप यूनिवर्सिटी से कर रहे हो, एंड उसके बाद अगर आप इक्विवेलेंट किसी भी यूनिवर्सिटी से कर रहे हो, वहां पे आपके पास मैथ्स या business maths at twelfth level होनी चाहिए। अब अगर मैं बात करूं कि जो स्टूडेंट फाइनल ईयर में है वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एडमिशन प्रोसेस क्या है, आपका कैट का score along with detail criteria वो यूज होगा, जिससे आपके पहले इंटरव्यू की शॉर्ट लिस्ट आएगी और उसके बाद इंटरव्यू के बाद फाइनल मेरिट लिस्ट आपकी निकाली जाएगी। इन्होंने स्पेसिफिकली मेंशन करा हुआ है आईएम्स का कोई रोल नहीं है सिलेक्शन में, ये सिर्फ कैट का स्कोर यूज करेंगे अपनी शॉर्ट लिस्ट के लिए और उसके बाद इनका पूरा का पूरा प्रोसेस खुद का है। तो प्रोसेस क्या है यहाँ पे देख लो। सबसे पहले कैट का स्कोर लिया जाएगा, उसके बाद आपकी overall section cut off cross होनी चाहिए, देन आपका टेंथ और ट्वेल्थ में स्कोर कितना है, फीमेल कैंडिडेट को थोड़ी सी एक्स्ट्रा वेटेज मिलेगी, एंड उसके बाद अगर कोई स्टूडेंट बीकॉम ऑनर्स का है, बीएससी ऑनर्स इन इकोनॉमिक्स में है, या फिर B honours in business economics है, बीबीएस बीएमएस है, बीएफआई है, तो इन स्टूडेंट्स को एक्स्ट्रा वेटेज मिलेगी, ठीक है। अब वेटेज सिस्टम क्या रहेगा यहाँ पे मेंशन्ड है, 70% आपका कैट का परसेंटाइल, टेंथ का स्कोर आपका 10% है, ट्वेल्थ का 10% है, और उसके बाद आपका जो मैथ्स में नंबर आए मैथ्स या बिजनेस मैथ्स में क्लास ट्वेल्थ में, उसका वेटेज 2.5 है, एंड then उसके बाद अगर आपने अबव कोई ग्रेजुएशन डिग्री करी हुई है इनमें से, तो आपको 5% मार्क्स मिलेंगे, एंड फीमेल कैंडिडेट को 2.5। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे तो आपको ये नहीं सोचना कि आपका टेंथ और ट्वेल्थ कम है या ज्यादा है, क्योंकि मैक्सिमम वेटेज कैट परसेंटाइल की यहाँ पे रहने वाली है, ठीक है। एंड उसके बाद जब आपकी शॉर्टलिस्ट आ जाएगी तो जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो इस बेसिस पे बनेगी। 60% आपका कैट का स्कोर काउंट होगा, टेंथ और ट्वेल्थ का फाइव फाइव परसेंट, इंटरव्यू का 25% वेटेज है। एंड देन आपने अगर कोई ग्रेजुएशन डिग्री बीबीएस बीएमएस ऐसी करी हुई है तो 2.5, एंड अगर आप एक फीमेल कैंडिडेट हो तो 2.5% आपको एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे। इस स्कोर के बेसिस पे आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी, एंड जिसके बाद आपको यहाँ पे एडमिशन ऑफर होगा। अब अगर आप बात करें अप्लाई कैसे करना है तो ऑनलाइन एप्लीकेशन इन पूरे कॉलेजेस की, एंड आपको कहां से अप्लाई करना है, आप M F C dot edu website पे जा सकते हो, D B E dot D U dot O R G पर जा सकते हो, या दिल्ली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जा सकते हो। मैं नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, कमेंट में भी दे रहा हूं, ताकि आप वहां पे जाके डायरेक्टली अप्लाई कर पाओ। जो एप्लीकेशन फीस है वो रुपीज टू थाउजेंड अगर आप दोनों प्रोग्राम्स के लिए अप्लाई करते हो, एंड अगर आप किसी एक प्रोग्राम के लिए अप्लाई करते हो तो ट्वेल्व हंड्रेड फीस है। लेकिन आपको टेंशन इसलिए नहीं लेनी क्योंकि भाई इसकी लास्ट डेट एट्थ जनवरी है, तो आराम से कंफर्टेबल होकर जब आपको लगे कि हाँ यार यहाँ पे मेरा सिलेक्शन हो सकता है, कॉल आ सकती है, तभी आप अप्लाई करना। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हो तो आपकी फीस कम है, वो यहाँ पे मेंशन्ड है। अब अगर हम बात करें प्लेसमेंट्स की कि DFS की प्लेसमेंट कैसी रही है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही माइंड ब्लोइंग प्लेसमेंट रही है। 25% जॉब्स आपको बैंकिंग सेक्टर में, 3% फंड मैनेजमेंट, 43% इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में, 15% क्रेडिट रेटिंग में, 3% जॉब वेल्थ मैनेजमेंट में एंड 5% जॉब आईटी में। तो आप देख सकते हो कोर जो फाइनेंस की जॉब्स होती है ना, वो यहाँ पे हायरिंग होती है। एंड अगर आप एवरेज पैकेज देखोगे 17.1 लाख रुपीस। जस्ट इमेजिन कि आपकी टोटल फीस है 50,000 से भी कम एंड आपका एवरेज पैकेज है 17.1। मीडियन सैलरी देखोगे तो 15.5 लाख की मीडियन सैलरी है। लोएस्ट पैकेज भी ये कॉलेज मेंशन कर रहा है ताकि भाई एक बच्चा देख पाए कि अगर मैं सबसे नीचे भी रहा अपने कॉलेज में तो भी मेरी जॉब कितने की लगेगी। तो 9.1 का लोएस्ट पैकेज रहा है एंड हाईएस्ट पैकेज जो रहा है दैट इज 32 लैक्स। अब आप खुद सोचो इतने सारे प्राइवेट कॉलेजेस हैं जिनका फीस 10 से 12 लाख होता है, 15 लाख होता है, इवन 20 25 लाख होता है, उनका भी एवरेज पैकेज ये नहीं होता। तो क्यों ना एक बार आप मेहनत करके कैट एग्जाम को क्रैक करके थोड़ा सा अपने आप को पुश करना पड़ेगा, उसके बाद आप इन कॉलेजेस को टारगेट करो। अगर मैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करूं, बैच प्रोफाइल की बात करूं, आईआईटीज हो गए, एनआईटीज हो गए, एसआरसीसी, सीबीएस, हिंदू, टॉप इंस्टीट्यूट जो पूरे इंडिया के हैं भाई, वो बच्चे यहाँ पे आके पढ़ रहे हैं, तो लर्निंग एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है। 55% बच्चा कॉमर्स का है, 30% बच्चा इंजीनियरिंग है, 10% बच्चा साइंस है और 5% बच्चा इकोनॉमिक्स में आ रहा है। 70% मेल है, 30% फीमेल एंड काफी सारे बच्चे फ्रेशर्स हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो 60% बच्चा फ्रेशर है एंड 20% बच्चा ऐसा है जिसका लेस देन 12 मंथ्स का एक्सपीरियंस है, 15% बच्चा अप टू 2 इयर्स एक्सपीरियंस है एंड 5% बच्चे ऐसे हैं जिनका अप टू 3% एक्सपीरियंस है। अगर मैं बात करूं कट ऑफ्स की तो भाई हाईएस्ट जो बच्चे के एडमिशन हुआ वो 99.4 परसेंटाइल वाले ने एडमिशन लिया है एंड जो एवरेज कैट का परसेंटाइल है पूरे बैच का वो 97.28 है। DFS की बात कर रहा हूं मैं। एंड अगर मैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करूं तो अराउंड आप देख सकते हो 94 परसेंटाइल आपको कैट में चाहिए होता है। अगर आप 94 के आसपास हो तो आपको भाई यहाँ पे कॉल आने के चांसेस बन जाते हैं। तो आपको जो बेंचमार्क होना चाहिए वो 94 95 परसेंटाइल लेके चलो, both for DFS and both for DBE। DBE की अगर मैं बात करूं तो भाई उसकी भी प्लेसमेंट ऐसी ही है। भाई आप सोचो 14-15 लाख का आपका एवरेज पैकेज वहां से भी लग जाता है, जो आपको एक बहुत ही अच्छा करियर लॉन्च पैड देता है। बहुत ही मिनिमम फीस में आप इन कॉलेजेस में जा पाते हो। तो अगर आपको अप्लाई करना है तो वेबसाइट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां पे जाके आप अप्लाई कर सकते हो। अभी करना चाहते हो अभी कर दो, बाद में करना चाहते हो बाद में कर दो। कोई भी ऐसा नहीं है कि जो बच्चा बाद में करेगा उसको वेटेज नहीं मिलेगा, उसको फेवर नहीं मिलेगा। सबके लिए इक्वल एप्लीकेशन है जब तक लास्ट डेट है। एंड then आपका जो पूरा का पूरा सिलेक्शन है वो मेरिट के बेसिस पे होना है। I hope ये वीडियो ने आपको हेल्प किया होगा। कोई और क्वेश्चन है, क्वेरी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मुझे मेंशन कर दो, कमेंट में लिख दो। एंड इसके अलावा कैट के लिए मेहनत कर लो। अगर आप एक महीने भी लग के मेहनत कर लोगे ना तो बहुत अच्छा स्कोर अचीव कर सकते हो। काफी सारे बच्चों ने इन एडवांस वर्कशॉप से बेनिफिट लेके अपनी परसेंटाइल को बूस्ट किया है। एंड अगर आप भी थर्टी डेज एफर्ट करने के लिए तैयार हो तो इन वर्कशॉप को एनरोल करने के लिए वेबसाइट पे जा सकते हो। डेमो लेक्चर्स देखने हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट में प्रेजेंट है। So all the very very best. Channel को सब्सक्राइब कर लेना ताकि जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Take care, good luck.